चुनाव संपन्न हुए, उसके परिणाम भी आये, कल सरकार भी बन गई, यह सब हो गया, लेकिन उसकी चर्चा अभी तक चलती है, जो हुआ वो क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्या हुआ, यह अपने देश के प्रजात आंत्रिक तंत्र में प्रती पाच वर्षों होने वाली घटना है, होती है, उसके अपने नियम है, डायनेमिक से उसके अनुसार होता है, अपने देश के संचालन के लिए कुछ निर्दारन करने वाला वो प्रसंग है, महतोपुर्ण है, लेकिन हम चर्विच्चरवन करते रहें, इतना महतोपुर्ण क्यों है, समाज ने अपना मत दे दिया, उसके अनुसार सब होगा, क्यों कैसे इसमें संग के हम लोग नहीं पढ़ते, हम अपना करतव यह करते रहते हैं, लोग का मत परिशकार का, प्रती वर्षच करते हैं, प्रती चुनाउँ में करते हैं, इस बार भी किया है, बाकि क्यों हुआ क्या हुआ इस चर्चा में पढ़ते नहीं क्योंकि आज ही कल ही अधर्णिय सत्यप्रकाश महाराजी ने हमको एक वच्चन बताया कबिर जी का सार रूप में हम लोग उस प्रकार से विचार करते हुए इन सब बातों को देखते निर्बंधा बंधा रहे बंधा निर्बंधा होई कर्म करे करता नहीं दास कहाए सोई जो सेवा करता है जो वास्तविक सेवक है जिसको वास्तविक सेवक कहा जा सकता है उसको कोई मर्यादा रहती हूँ, वो मर्यादा से चलता है काम करते सब लोग है, लेकिन कार्य करते समय मर्यादा का पालन करते हुए उसको करना जैसा तथागत ने कहा है, कुसलस्स उपसंपदा अपनी आजीविका पेड भरने का काम सब को लगाई है, करना ही चाहिए अपने शरीर को भुका नहीं रखना है परन्तु करते समय कुसलस्स उपसंपदा है, कुशल पूर्वक यानि उपस्जीविका के कार्य में उत्कृष्टता जैसे उस शब्द से निर्दिछोत होती है, वैसे ही वो कार्य करते समय दूसरों को धक्का नहीं लगना चाहिए ये मर्यादा भी उसमें नहीं थै तो ऐसी मर्यादा रखके हम लोग काम करते हैं, काम करने वाला उस मर्यादा का ध्यान रखता है, वो मर्यादा ही अपना धर्म है, वो मर्यादा ही अपनी संस्कृती है, जो महराजी ने अभी बहुत मार्मिक कथाओं से थोड़े में बताई, पूरी बताई उस मर्यादा का पालन करके जो चलता है वो करम करता है लेकिन करमों में लिपत नहीं होता उसमें अहंकार नहीं आता कि मैं नहीं किया और वही सेवक कहलाने का अधिकारी देता है ये उक्तिकल जब उन्होंने सुनाई तो मेरे मन में आया कि अपना विचार क्या है संग कैसे चलता है उसको बताने का दूसरा कौन सा उपाय सरहल उपाय में यही है चार पंक्तियों में संग की उर्ति धान में आती है क्योंकि इन बातों में उल्जे रहेंगे तो काम रहें जाएंगे और चुनाव प्रचार की या चुनाव में जो होता है उसकी बात ऐसी है वास्तव में तो प्रजात अंतर की अनिवार या आवश्चक प्रक्रिया है और उसमें दो पक्षर रहते हैं इसलिए स्परदा रहती है स्परदा रहती है तो दूसरे को पीछे करने का स्वयम को आगे बढ़ाने का काम होता ही है होना ही चाहिए परंद उसमें भी एक मर्याद आए असत्य का उप्योग नहीं करना चुने क्यों जा रहे लोग सौसत में जाएंगे बैठ कर उपने देश को चलाएंगे सहमती बना कर चलाएंगे हमारे यहां तो परंपरा सहमती बना कर चलने की है समानो मंत्र समिती समानी समानम मन सहचित्त मेशाम इस सहचित्त पर विनोबा भावे जी की ठिपणी है वो कहते कि रुगवेत कारों को मानवी मन का कितना ज्यान था यह समझ में आता है सब जगह उन्होंने सम कहा है समानो मंत्र समिती समानी समानम मना लेकिन चित्त के बारे में समझ नहीं कहा क्योंकि प्रत्यक व्यक्ति का चित्त मानस अलग-अलग होता ही है और इसलिए 100% मतों का मिलान होना समझ नहीं है लेकिन जब समाज में लोग अपना चित्त अलग-अलग होने के बाद भी हमको साथ ही चलना है ऐसा निश्चे करते है तो सहचित्थ बन जाता है बास्तों में संसत क्यों है उर्समें दो पक्ष क्यों है इसलिए है कि दोनों पहलू उजागरों किसी भी सिक्के के दो पहलू रहते हैं ऐसे किसी भी प्रश्टन के दो पहलू रहते हैं एक पक्षे एक पहलू का विचार करता है तो दूसरे पक्षे ने दूसरा पहलू उजागर करना है ताकि जो होना है वो पूर्ण अताहा ठीक हो सहमती बने इसलिए संसत बनती है लेकिन ऐसी सहमती बनना स्परधा करके आये लोगों में थोड़ा कठिन भी रहता है और इसलिए हम बहुमती का आसरा लेते हैं उसके लिए इस परधा कलती है इस परधा है कोई आपस का युद्ध तो है नहीं जिस प्रकार ये बाते हुई जिस प्रकार एक दूसरे को लताड़ना हुआ जिस प्रकार प्रचार के दोरान हमारे करने से समाद में मनमुटाव बढ़ेगा दो गट बटेंगे आपस में शंका संसे उत्पन होगा इसका भी ख्याल नहीं रखा गया और विनाकारण संगे जैसे संगटनों को भी उसमें खीचा गया टेकनोलोजी का सहरा करके असत्य बाते पर उसी गई नितांता असत्य क्या शास्त्र का विद्यान का विद्या का ये उप्योग है सज्जन विद्या का ये उप्योग नहीं करते विद्या विवाद आया ये खलस्य ऐसका आये विद्या विवाद आया धनम्मद आया शक्तिफ परेशाम परपीडन आया खलस्य शादो हो विपरीत मेतत ज्ञानाय दानाय चा रक्षन आया विद्या का उप्योग प्रबोधन करने के होता है करने के लिए होता है लेकिन आधुनिक विद्धा टेक्नोलोजी का उपयोग असत्य परोस्ति के लिए किया गया ऐसे से देश कैसे चलेगा भाई आखिर सब को देशे ही चलाना है न दो पक्षा है विरोधी पक्षा कहते है मैं प्रतिपक्षा कहता हूं वो वि विचार होना चाहिए ऐसा जब चलना है तो चुनाव लड़ने में भी एक मर्यादा होती है उस मर्यादा का पालन नहीं हुआ क्योंकि उसका पालन होना इसलिए आवश्चक है कि हमारे देश के सामने चुनोतिया समापता नहीं हुई अब सरकार बन गए वही सरकार फिर से आगई इंडियेः अब यह ठीक है पिर्षले 10 वर्षों में बहुत कोज़ अच्छा हुआ आर्थिक हमारी स्थिती आधुनिक दुनिया जिन मानकों को मानती है जिसके आधार पर आर्थिक स्थिती का मापन करती है उनको लगाए तो हमारी आर्थिक स्थिती बहुत अच्छी हो रही सामरिक स्थिती हमारी निस्थित रूप से पहले से अधिक अच्छी है दुनिया भर में हमारी देश की प्रतिष्ठा बढ़ी हैरा कला चेत्र में उसक्रिद्धा के शेत्र में हम सब लोग विश्वके साबने आगे बढ़ रहे हैं हमको धिरे-धिरे मानना विश्व के प्रगत देशों ने भी शुरू किया है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम चुनोतियों से मुक्त हुए अभी उन बातों से मुक्त होकर जो चुनाव के आवेश में अतिरेक हो गया उससे मुक्त होकर हमको आने वाली बातों का विचार करना है समस्याओं से रहात लेनी है अभी हम बैठे हैं गरमी लग रही अभी तो ठंडा हो गया लेकिन कुछ दिन पहले कितनी गरमी थी इस वर्षा हर वर्षा से बहुत अधिक गरमी हुई और सर्वत्र हुई हिल स्टेशन्स में भी हुई बंगलूरू जैसे महानगर में जलका संकट आ गया हिमालयों हिमालय के हिमनदियों के पिगलने के बारे में तरदरी की बाते छप रही है परियावरन का सारी दुनिया पर संकट है भारत जो संसकारों से ही परियावरन का मित्र बनकर चलता है कृतजनेता पुर्वक नदियों को रुक्षों को पहाडों को पशूं को पक्षियों को पूझता है उनके साथ अपना संबन्न मानता है वहाँ भी ये संकट खड़ा हुआ है चोंकि विकासपत की दुरुष्टी अधुरी है उसको बदलना होगा सबको बदलना होगा लेकिन जिसके पास ये दुरुष्टी पहले से है वो भारत अपने आपको कैसे बदलता है ये देखकर दुनिया उसका आनुकरन करने वाली है तो हमको अपना स्व के आधार पर एक विकासपत ठीक से बना रहे हैं अबी उस स्व का विचार करके भी बहुत सी बाते हो रही है लेकिन हमको मूल से विचार करके दुरुष्टिकत सारी बाते बदल के करना पड़ेगा ज्ञान अविज्ञान का जो आधुनिक सारा प्रवास और प्रयास है उसको भी जान में रखकर हमारे परंपरा का ज्यान जो काल सुसंगत है उसको साथ लेकर दुरुष्टि वो रखकर कि वसुधहिवा कुटुमबकम और सुरुष्टि अपनी माता है हम सुरुष्टि के विजेता नहीं है हम सुरुष्टि के अंग है वो माता है उसका दोहन करना है उसका पोशन होना चाहिए इस पर ध्यान देना है उस धंग से विकास की रीती उस धंग से अपने विकास के प्रतिमान हमको बनाने पड़ेंगे उसके लिए देश में शांती चाहिए जग़ जग़ और समाज में कल ये नहीं चलता अब एक साल से मनिपूर शांती की राह देख रहा है उसके पहले दस साल शांतर रहा पुराना गन कल्चर समाप तो हो गया ऐसा लगा और अचानक जो कल है वहाँ पर उपज गया या उपज आया गया उसकी आग में अभी तक जल रहा है तरही तरही कर रहा है कौन उस पर जान देगा प्राथमिक्ता देखे उसका विचार करना ये करता भी है समाज में कितनी बाते आ रही भले घर की महिला है शराब पिकर कार चलाती है और नीचे लोगों को रोन दीती है कहा हमारी संसकार कहाँ है अभी जो संसकृती अभी तक दुर्जे ऐसी बनी है अभी भी उसको कोई नहीं चीजित सकता लेकिन उस संसकृती के बाहाँ हम लोग उसकी परवा रखेंगे तभी इसलिए समाज में पीडी दरपीडी चलने वाले संपूर्ण सुरुष्टी की धारणा करने वाले धर्म के संसकार जो संसकूर्टी हमको सिखाती है उस संसकूर्टी के पनपने का आगे की पीडी तक पहुचने का प्रश्ण खड़ा हो गया है जिनों ने उसको त्याग दिया उनकी स्थिति दुनिया में अच्छी नहीं है भले ही भौतिक वैभा होगा परिवार टूट रहे है मन में अशान्ती है छोटे बच्चे बंदूक लेकर अपने विद्याले के सापाटियों को गोलियों से भून डालते ऐसी परिस्थितिया आती है कितनी बाते है क्या हमको वैसे बनना है क्या हमको अपना परिवार पहरा नहीं है क्या अपने हमारी सगे संब्द्ध हमारे कुछ नहीं लगते क्या है